Hello everyone, welcome to my channel All About Biology and this is Jyoti Verma. Today we will discuss about family Malvaceae. So family Malvaceae जिसे हम मैलो फैमिली के नाम से भी जानते हैं, इसका जो सिस्टमेटिक पोजीशन है वो है Phanerogams, Dicotyledons, Polypetalae, Thalamiflorae, Malvales and Malvaceae. Distribution की अगर हम बात करें तो इसके मेंबर्स ज़्यादातर कॉस्मोपॉलिटन इन डिस्ट्रीब्यूशन है, बट ज़्यादातर केसेस में आपको ये ट्रॉपिकल रीजन्स में देखने को मिलेंगे। एग्जाम्पल्स इस फैमिली के हैं Hibiscus, Sida, Abutilon, Gossypium etcetera. Althaea rosea जो कि गार्डन्स में कल्टीवेट किया जाता है। हैबिट की अगर हम बात करें तो ज़्यादातर ये हर्ब्स भी हो सकते हैं, श्रब्स भी हो सकते हैं और ट्रीज़ भी हो सकते हैं। हर्ब की अगर हम बात करें तो मालवा इसका एग्जाम्पल है। श्रब्स की अगर हम बात करें तो हाइबिस्कस और ट्रीज़ की अगर हम बात करें तो थेस्पेसिया। रूट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर टैप एंड ब्रांच्ड रूट है। स्टेम की हम बात करें तो स्टेम इरेक्ट है, हर्बेशियस है जो कि आपको साइडा और मालवा में देखने को मिलेगी, या फिर वुडी स्टेम आपको हिबिस्कस के केस में देखने को मिलेगी। ब्रांच्ड होगी स्टेम, सिलेंड्रिकल होगी, सॉलिड होगी और कुछ केसेस में हेयर्स भी प्रेजेंट होंगे, स्टिलेट हेयर्स प्रेजेंट होंगे यहाँ पर स्टेम पर। म्यूसिलेज सैक्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे टिश्यूज़ में, जो कि कैरेक्टरिस्टिक फीचर है यहाँ पर। इसके अलावा अगर हम लीव्स की बात करें तो लीव्स यहाँ पर सिंपल हैं, अल्टरनेट है, राउंड भी हो सकती है या फिर पाल्मेटली डिवाइडेड लीव्स भी यहाँ पर आपको देखने को मिल सकती हैं। स्टिप्यूलेट है यानी कि स्टिप्यूल्स प्रेजेंट होंगे। यूजुअली पाल्मेटली वेंड लीव्स यहाँ पर होती हैं और यहाँ पर आपको लीव्स में भी स्टिलेट हेयर्स देखने को मिलेंगे। इसके अलावा टिश्यूज में आपको म्यूसिलेज सैक्स भी देखने को मिलेंगे। इन्फ्लोरेसेंस की अगर हम बात करें तो इन्फ्लोरेसेंस यहाँ पर है साइमोज इन्फ्लोरेसेंस, बहुत कम केसेस में रेसमोज इन्फ्लोरेसेंस भी आपको देखने को मिल सकती है। फ्लावर की जो पोजीशन होगी वो सॉलिटरी एक्सिलरी भी हो सकती है, यानी कि एक सिंगल फ्लावर एक्सिल में प्रेजेंट हो सकता है, या फिर कंपाउंड साइम भी आपको देखने को मिल सकता है कुछ केसेस में। फ्लावर की अगर हम बात करें तो फ्लावर ज़्यादातर पेडिसिलेट है, ब्रैक्टियोलेट है और यहाँ पर जो ब्रैक्टियोल्स हैं वो एक स्पेशल वर्ल में आपको दिखाई देंगे जिसे हम कहते हैं Epicalyx. बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक फीचर है Malvaceae का Epicalyx. एक्टिनोमॉर्फिक फ्लावर होगा, रेगुलर होगा, हर्माफ्रोडाइट यानी कि बाइसेक्सुअल होगा, आपको एंड्रोशियम और गाइनोशियम सेम फ्लावर में देखने को मिलेगा। कंप्लीट होगा, हाइपोगाइनस होगा यानी कि सुपीरियर ओवरी होगी और पेंटामेरस होगा यानी कि जितने भी वर्ल हैं कैलेक्स, करोला, एंड्रोशियम, गाइनोशियम आपको फाइव के मल्टीपल में देखने को मिल सकते हैं। Epicalyx की अगर हम बात करें तो Epicalyx एक वर्ल है जो कि तीन या उससे ज़्यादा ब्रैक्टियोल से मिलकर बना हुआ है, लेकिन आपको साइडा और एब्यूटुलॉन के केस में Epicalyx देखने को नहीं मिलेगा, ये एक्सेप्शनल केस है। कैलिक्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पर फाइव सेपल्स हैं, गैमोसेपलस सिचुएशन है यानी कि जो सेपल्स हैं वो फ्यूज्ड हैं, गैमोसेपलस मीन्स फ्यूज्ड सेपल्स।
एस्टिवेशन यहाँ पर वॉल्वेट एस्टिवेशन आपको देखने को मिलेगा, यानी कि जो सारे सेपल्स होंगे वो एक दूसरे को टच कर रहे होंगे, वहाँ पर ओवरलैपिंग आपको देखने को नहीं मिलेगी वॉल्वेट एस्टिवेशन के केस में। कोरोला यहाँ पर फाइव पेटल्स है, पॉलीपेटलस सिचुएशन है, यानी कि जो पेटल्स होंगे वो फ्री हैं लेकिन सेपल्स फ्यूज्ड हैं। एस्टिवेशन आपको यहाँ पर ट्विस्टेड एस्टिवेशन देखने को मिलेगा, यानी कि जो पेटल्स होंगे उनकी मार्जिन्स एक के ऊपर एक ओवरलैप करती हुई आपको दिखाई देगी ट्विस्टेड एस्टिवेशन के केस में। सो, यहाँ पर वॉल्वेट एस्टिवेशन और ट्विस्टेड एस्टिवेशन आपको बहुत अच्छी तरीके से Hibiscus rosa sinensis यानी कि गुड़हल के फ्लावर में देखने को मिलेगा। अभी फ्लावर अवेलेबल नहीं है, लेकिन जैसे ही हमें फ्लावर अवेलेबल होता है उस पर भी आपको वीडियो ज़रूर मिलेगा वॉल्वेट और ट्विस्टेड एस्टिवेशन का। इसके अलावा एंड्रोशियम की अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो एंड्रोशियम है वहाँ पर Indefinite stamens प्रेजेंट हैं और ये Indefinite stamens एक Staminal tube से अटैच्ड हैं, अरेंज्ड हैं उस ट्यूब पर। सो, यहाँ पर जो कंडीशन है वो है Monoadelphous stamens की। Monoadelphous stamens वो स्टेमन्स होते हैं जिनमें कि जो फिलामेंट होते हैं स्टेमन्स के वो फ्यूज्ड होते हैं और एंथर फ्री होते हैं। इसके अलावा जो Staminal tube है वो पेटल्स के बेस तक जाकर अटैच्ड हो रही है, इसलिए यहाँ पर जो कंडीशन होगी वो इपीपेटलस कंडीशन होगी। इपीपेटलस कंडीशन वो कंडीशन होती है जिसमें कि स्टेमन्स पेटल से अटैच्ड होते हैं, लेकिन यहाँ पर जो स्टेमन्स हैं वो Staminal tube से अटैच्ड हैं और वो Staminal tube पेटल्स के बेस तक जा रही है, इसलिए यहाँ पर इपीपेटलस कंडीशन होती है। इसके अलावा जो फिलामेंट्स होते हैं स्टेमन्स के वो शॉर्ट हैं और एंथर्स यहाँ पर Monothecous है, यानी कि आपको सिंगल थीका देखने को मिलेगा, सिंगल लोब देखने को मिलेगा एंथर के केस में। और यहाँ पर जो एंथर होंगे वो डोर्सी फिक्स्ड होंगे और एंथर्स ज़्यादातर केसेस में ट्रांसवर्सली डिहिस करते हैं। अब हम बात करते हैं गाइनोशियम की। यहाँ पर गाइनोशियम के केस में आपको फाइव टू इंडेफिनिट कार्पल्स देखने को मिल सकते हैं, यानी कि यहाँ पर पॉलीकार्पेलरी कंडीशन है, यानी कि बहुत सारे कार्पल्स प्रेजेंट होंगे। सिन कार्पस है, सिन कार्पस का मतलब होता है जो कार्पल्स होते हैं वो फ्यूज्ड होते हैं, फ्यूज्ड कार्पल्स का मतलब है सिन कार्पस। और ये जो ओवरी यहाँ पर है वो सुपीरियर है, मल्टीलॉक्यूलर है, यानी कि जो ओवरी है उसके अंदर बहुत सारे लॉक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं। हर लॉक्यूल में आपको एक या उससे ज़्यादा ओव्यूल्स देखने को मिल सकते हैं। प्लेसेंटेशन यहाँ पर बहुत ज़्यादा कैरेक्टरिस्टिक फीचर है Malvaceae का, Axile placentation देखने को मिलता है Malvaceae में। स्टाइल्स यहाँ पर यूनाइटेड है लेकिन स्टिग्मा आपको फ्री देखने को मिलेंगे और ये जो स्टाइल होती है वो Staminal tube के थ्रू पास होती हुई दिखाई देती है। जब हम इसके फ्लावर पे वीडियो बनाएंगे तब आप ज़रूर देख लीजिएगा इसको।
फ्रूट की अगर हम बात करें तो फ्रूट यहाँ पर लोक्यूलिसाइडल कैप्सूल है या फिर साइजोकार्प भी आपको देखने को मिल सकता है। लोक्यूलिसाइडल कैप्सूल आपको हाइबिस्कस और गॉसिपियम के केस में देखने को मिलेगा। फ्लोरल फॉर्मूले की अगर हम बात करें तो यहाँ पर एक्टिनोमॉर्फिक है, हार्माफ्रोडाइट है, Epicalyx जो होगा वो थ्री टू नाइन होगा, वेरी करता है डिफरेंट डिफरेंट स्पीशीज़ में। इसके अलावा कैलिक्स की अगर हम बात करें तो जो सेपल्स हैं वो फाइव सेपल्स हैं। करोला की अगर हम बात करें तो फाइव पेटल्स थे और फ्री थे, इसलिए यहाँ पर कोई भी ब्रैकेट नहीं लगा हुआ है। एंड्रोशियम की अगर हम बात करें तो एंड्रोशियम इंडेफिनिट थे और एंड्रोशियम क्या थे, फ्यूज्ड थे, इसलिए ये ब्रैकेट लगा है। इसके अलावा जो एंड्रोशियम Staminal tube से अटैच थे वो पेटल्स तक जा रहे थे, इसलिए इपीपेटलस सिचुएशन यहाँ पर है, ये इपीपेटलस सिचुएशन का साइन है। गाइनोशियम की अगर हम बात करें तो pentacarpellary to indefinite carpels present हो सकते हैं, सिन कार्पस है तो इसलिए ब्रैकेट लगा हुआ है और सुपीरियर ओवरी है। सो ये जनरल floral formula है Family malvaceae का। और इसमें जो सबसे ज़्यादा कैरेक्टरिस्टिक फीचर है उस पर आपको फोकस करना है कि Epicalyx यहाँ पर ज़रूर प्रेजेंट है, इपीपेटलस सिचुएशन यहाँ पर प्रेजेंट है, Indefinite stamens प्रेजेंट है और वो भी Monoadelphous और Monothecous कंडीशन में प्रेजेंट होते हैं। प्लेसेंटेशन जो Axile placentation होता है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। अब हम बात करते हैं Family malvaceae की इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस की। तो इसके बहुत सारे मेंबर्स हैं जो अलग-अलग जगह पर यूज़ किए जाते हैं, जैसे कि एब्यूटिलॉन एशियाटिकम जो कि एक तरीके का श्रब है और ये कॉमनली स्टेम फाइबर के लिए कल्टीवेट किया जाता है। इससे जो फाइबर मिलता है उसका यूज़ रोप्स और कॉर्डेज में किया जाता है। इसके अलावा एब्यूटिलॉन इंडिकम, ये भी स्टेम फाइबर के लिए कल्टीवेट किया जाता है। एब्यूटिलॉन थियोफरास्टी जो कि स्टेम फाइबर इससे एक ऑब्टेन होता है जिसे हम चाइना जूट भी कहते हैं। ये कॉमनली नॉर्थ वेस्ट इंडिया में कल्टीवेट किया जाता है, कश्मीर और बंगाल में भी इसका कल्टीवेशन होता है। इसके अलावा एल्थिया रोजिया, ये एक तरीके का ऑर्नामेंटल हर्ब है और इसका जो फ्लावर है उससे एक तरीके का रेड डाई ऑब्टेन होता है। इसके अलावा एबेलमोशस एस्कुलेंटस जो कि आपका भिंडी है, लेडी फिंगर जिसे आप रोज़ खाते हैं। अब आते हैं हम गॉसिपियम आर्बोरियम पे जो कि है कपास। ये एक तरीके का श्रब है जो कि ऑल ओवर इंडिया कल्टीवेट किया जाता है फाइबर प्लांट के रूप में, और इससे जो फाइबर ऑब्टेन होता है वो सीड फाइबर होता है। बहुत ध्यान दीजिएगा, पीजीटी में इससे रिलेटेड क्वेश्चन आया था। गॉसिपियम के केस में जो फाइबर है वो सीड फाइबर है। इसके अलावा एबुटिलॉन में जो था वो स्टेम फाइबर था, गॉसिपियम में जो फाइबर है वो सीड फाइबर है। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं Hibiscus rosa sinensis, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा फेमस मेंबर है Malvaceae family का, जिसे हम चाइना रोज़ या गुड़हल कहते हैं। ये बहुत ज़्यादा कॉमन ऑर्नामेंटल श्रब है। इसका जो फ्लावर है उसका यूज़ एक डार्क पर्पलिश डाई को एक्सट्रैक्ट करने के लिए किया जाता है, जिसका इस्तेमाल शू पॉलिश में होता है। इसके अलावा हिबिस्कस सबडेरिफा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेम फाइबर है और इससे रोप्स और कॉर्डेज बनते हैं। इसके अलावा जो इसका रेड फ्लैशी Epicalyx होता है वो इडिबल होता है, उसका यूज़ पिकल्स बनाने में भी किया जाता है। अब हम बात करते हैं यूरेना लोबेटा की, जो कि एक स्मॉल श्रब है, कॉमनली बंगाल में पाया जाता है। इसका जो स्टेम फाइबर है वो जूट का सब्सटीट्यूट है, यानी जूट से बनने वाले फाइबर्स का सब्सटीट्यूट है ये। इसके अलावा जो इसके म्यूसिलेजिनस सीड्स हैं उनका यूज़ सोप बनाने में किया जाता है। अब बात करते हैं हम हिबिस्कस कैनाबिनस की, जिससे कि जो फैटी ऑयल मिलता है उसके सीड से, उसका यूज़ पेंट्स और वार्निशेस में किया जाता है। इसके अलावा जो थेस्पेसिया है उसकी वुड का यूज़ बोट्स बनाने में किया जाता है और हिबिस्कस इलेटस की वुड का यूज़ फर्नीचर बनाने में किया जाता है। अब हम बात करते हैं मेडिसिनल वैल्यू की। एबुटिलॉन इंडिकम की रूट्स का यूज़ फीवर के ट्रीटमेंट में किया जाता है। एल्थिया ऑफिसिनालिस और Hibiscus rosa sinensis की रूट्स का यूज़ कफ के ट्रीटमेंट में किया जाता है। इसके अलावा यूरिना रिपेंडा की जो बार्क और रूट्स होती हैं उसका यूज़ हाइड्रोफोबिया के ट्रीटमेंट में किया जाता है। हाइड्रोफोबिया वो बीमारी है जो कि मैड डॉग के बाइट के कारण होती है। सो उसके ट्रीटमेंट के लिए यूरिना रिपेंडा के रूट्स और बार्क का यूज़ किया जाता है। सो, आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो चैनल को SUBSCRIBE करिए, लाइक करिए, अपने दोस्तों को शेयर करिए। Thank you so much.